अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब दोस्त? आज की वीडियो आपको टाइटल से तो पता चल ही गया होगा, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा इसका जो है ना वो बैकग्राउंड बता देता हूँ। नया घर बनाया था तो सोचा था कि Solar system जो है ना वो लगाना है, लेकिन इतनी जल्दी लगाना है ये नहीं था पता, लेकिन ज़रूरत पड़ गई है, thanks to imported government, ठीक है। तो आ, मुझे पता चला कि मेरे मामू भी जो है ना वो ये मामलात वगैरह देखते हैं और उनका मैंने घर का सेटअप देखा था Solar का, तो मुझे बहुत अच्छा लगा और वो टेक्निकली बड़े साउंड थे, तो मैंने कहा उनसे ही जो है ना ये <laughs> मामला करवाएंगे। तो गुजरांवाला से वो आए थे और हमें जो है ना ख़रीदारी में भी उन्होंने हेल्प आउट किया और बाकी Installation भी उन्होंने ख़ुद ही की है सारी। ओरिजिनली तो जो हमने सोचा हुआ था वो इनवरेक्स का था लेना सिस्टम, एक ब्रांडेड सिस्टम है। इसके अलावा उनकी जो सुपर कैपेसिटर बैटरी होती है, लेकिन वो बहुत महंगी थी और मार्केट में अवेलेबल भी नहीं थी, जिसकी वजह से फिर हम उस साइड पे नहीं गए। कुछ मेरा भी बजट आउट था, मेरा मैक्सिमम बजट दो लाख रुपए था कि इसमें जो है ना पूरे पूरा सिस्टम एक चल जाए, लेकिन मुझे आइडिया नहीं था कि जो Solar पैनल्स हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, तो उस हवाले से जो है ना वो फिर बजट थोड़ा सा ऊपर करना पड़ा और अभी तकरीबन तीन लाख से ऊपर पैसे लग चुके हैं पूरे सेटअप को अभी चलाने में, जो अभी दो हज़ार वाट पे है। आ, मैं बताता हूँ कि हमने कौन सा Inverter ख़रीदा। PowerX का हमने Inverter ख़रीदा जो 5.5 केवी का है और हमने पांच Solar पैनल लिए हैं जो 330 वाट के जो ना हैं और तकरीबन हमें कोई 2000 के करीब जो है ना वो आ, वाट के करीब बिजली देंगे। तो पैनल जो इसके थे वो काफ़ी एक्सपेंसिव थे, मेरे माइंड में नहीं था इतना कि इतने महंगे होंगे, लेकिन इसी तरह था। तो एवरेज जो है ना वो पर वाट हमें एटी टू रुपीज़ का जो है ना वो वाट पड़ गया है और ये सत्ताईस हज़ार रुपये का एक पैनल है। चाइना की कंपनी का लिया है, ये राइजन कंपनी है उसका है और क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है, जिसकी वजह से हमने जो है ना ये सेलेक्ट किया है। ओरिजिनली हम ख़रीदने तो शाह आलम मार्केट गए थे, क्योंकि कुछ बिजली का सामान भी हमने लेना था और चेंज भी करवाना था, लेकिन वहाँ पे पता चला मार्केट नहीं है। उन्होंने कहा या आपको ब्रांड्रथ रोड पे जाना पड़ेगा या हाल रोड में। तो हाल रोड से हमने जो ना ये सिस्टम लिया है पूरा, बैटरीज़ के अलावा। बैटरीज़ हमने लोकली इधर अपने पास से ही ख़रीदी हैं। बैटरीज़ हमने वोल्टा की ली हैं, चार बैटरीज़ चाहिए थी क्योंकि अड़तालीस वोल्ट का सिस्टम जो है ना वो चाहिए था इसे, तो चार बैटरियाँ हमने जो है ना वो ख़रीदी हैं साथ में, वो हमें तकरीबन मिली हैं बयालीस हज़ार रुपये की। तो बाकी जो पैनल्स हैं वो एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये के हैं। और जो हमने Inverter ख़रीदा है वो पावर एक्स का फाइव पॉइंट फाइव के वी का, वो मिला है हमें नाइन्टी थाउज़ेंड का। तो हालांकि मार्केट में प्राइसेस बहुत ज़्यादा हो गई हैं। ओरिजिनली तो थ्री पॉइंट टू का सिस्टम लेना था, लेकिन फिर बाद में आगे उस पर उतने ही पैसे लग जाने थे अगर हम उसको अपग्रेड करते। तो एक बार ही सोचा एक बार ही थोड़ा सा और पैसे मिला के ख़र्चा कर लेते हैं। तो इसी तरह जो ना वो ख़र्चा किया थोड़ा सा और नाइन्टी थाउज़ेंड का वो जो ना Inverter लिया है। अच्छा Inverter है और वो मामू ने सारा उसको जो ना सेटअप वगैरह कर दिया है। अब एक मसला था कि जो ना वो आ, कुछ मैनुअल करना पड़ना था, तो वो हुआ ये कि वो बैटरीज़ की वजह से नहीं चल रहा था उस तरह जैसे चलना चाहिए उसे। तो फिर जो है ना हमने क्या किया कि बैटरीज़ कल लेके आए हैं तो वो चल पड़ा है। लेकिन इसकी ये Inverter की खासियत ये थी कि ये बग़ैर यूपी उसके बैटरीज़ के भी जो है ना चल सकता था। तो यही वजह है कि जो है ना वो फिर हमने सेलेक्ट किया। इसमें इसका मकसद ये है कि बैटरीज़ के बगैर चलने का मतलब ये है कि दिन में आपका जो है Solar System जब तक चलेगा तब तक दिन में आपका आपको बिजली मिलती रहेगी, लेकिन जैसे ही शाम होगी रात होगी तो वो नहीं चलेगा। तो वो उस टाइम फिर आपको बैटरी का बैकअप चाहिए होगा। तो वो फिर बैटरीज भी हमने लगा ली हैं और प्रॉपरली एक सिस्टम चल रहा है पूरे घर का। और इसमें अभी ये है कि अगर हम अभी पांच हमारे Solar पैनल हैं, एक पैनल और लगेगा तो मैं डेढ़ टन का एसी चला सकता हूँ। अभी एक टन का चल सकता है लेकिन डेढ़ टन का नहीं चलेगा। तो वो रिकमेंडेड ये है कि एक और जो है ना वो लगा लें, तो शायद वो अभी एक आधा लगा लें हम, और उसके बाद जो है बाकी का सिस्टम हम जब अपग्रेड करेंगे अगले साल शायद, तो तब ये पूरा एक हमारा बड़ा एक सिस्टम बन जाएगा इंशाल्लाह। तो उसमें हमें जो है ना फ़ायदा हो जाएगा। फ़ायदा ये हो जाएगा कि हमारा फिर सारा कुछ जो है ना वो Solar पे चलेगा और हमें बिजली की बचत होपफुली होगी एज़ कम्पेयर टू जो वापडा का बिल है अभी बहुत ज़्यादा है, तीस रुपये का यूनिट हो गया है, तो बिजली काफ़ी एक्सपेंसिव होती जा रही है। पहले तो कुछ अफोर्डेबिलिटी थी लेकिन अब अफोर्डेबिलिटी थोड़ी सी मुश्किल होती जा रही है। तो वीडियो का मकसद ये था कि आप लोगों को जो ना मैं अपना ये सेटअप वगैरह दिखाऊं, तो ये आपको मैं दिखाता हूँ अपने Solar पैनल जो लगाए हैं जी। तो ये जो है ना ये हमारे Solar पैनल हैं, ठीक है, पांच Solar पैनल हैं और ये राइजन कंपनी के हैं और ये पॉली हैं, ये मोनो नहीं है। यूजुअली मैंने सुना है देखा है ये कि जो मोनो होता है वो 15 टू 20 परसेंट एफिशिएंट होता है, लेकिन आ, हमें जो है ना वो मामू ने यही रिकमेंड किया था क्योंकि उनका थोड़ा सा एक्सपीरियंस रह चुका है। कुछ इनमें ना हीट बर्दाश्त ही कर लेती हैं, ठीक है। Pakistan में हीट बहुत ज़्यादा जैसे अभी ये मई का महीना तो हीट बहुत ज़्यादा है तो उसमें जो ना अंदर इनके जो सेल्स हैं उनमें लाइनिंग आ जाती है। तो वो उनका एक पर्सनल तजर्बा था जिसकी वजह से फिर जो है ना हमने ये डिसीज़न लिया और मुझे जो है ना वो मतलब यही ऐसा ही चाहिए था कि कोई अच्छा गाइड करने वाला हो। तो ये हमने फिर पॉली ख़रीदी हैं और ये अच्छी कंपनी है मतलब क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी हैं। इन्होंने हीट बर्दाश्त करनी है, ठीक है। तो आ, मतलब बहुत अच्छा सिस्टम है। तो ये हमारी जो है ना वो पाँच पाँच ये जो Solar पैनल ये लगे हैं। नीचे मैं आपको इन्वर्टर भी दिखाता हूँ। अभी आप लोगों ने <laughs> बैकग्राउंड मेरा देखा ही होगा तो ये ये जो है ना मेरे घर के साथ माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त किस्म का सेटअप है, ठीक है, ग्रीनरी है ये चारा लगा हुआ है बेसिकली और काफ़ी ग्रीन एरिया है। फॉर्मनेट सोसाइटी के साथ है, बिल्कुल ये एंड है असल में फॉर्मनेट सोसाइटी का और ये साथ ही D H A phase nine prism है। इसका ब्लॉक तो नहीं मुझे पता ये कौन सा ब्लॉक है क्योंकि अभी ये डेवलप हो रहा है। तो बाकी ये दूसरी साइड पे जो है ना काफ़ी डेवलप हुआ है और ये इधर से रिंग रोड की तरफ़ भी जाता है। बहुत बड़ा ये जो है ना फ़ेज़ है। तो ये देखें, ये सड़कें वगैरह भी इन्होंने तैयार की हुई हैं और ये सामने फ़्लैट्स जो हैं, ये अस्करी अलेवन के हैं। तो ये साथ ही है और ये बड़ा यहाँ पे जो है ना एक आँखों के लिए ज़बरदस्त किस्म का जो है ना एक नेचुरल सीन है, ठीक है। तो एक सही जिसे कहते हैं ना कि मैं तो कहूँगा कि हम जन्नत में आ गए हैं। शहर की लाइफ से बहुत अच्छा यहाँ पे फील होता है। ये हमारा पावर एक्स का जो इन्वर्टर है 5.5 केवी का, लेकिन ये इसकी कैपेसिटी जो है ना सिक्स पॉइंट ज़ीरो तक की है मतलब छः हज़ार वाट तक की है। तो ये है जो हमने ख़रीदा है, नब्बे हज़ार रुपये का ख़रीदा है ये, ठीक है। और साथ में हमने ये बैटरी का सेटअप लगाया है, चार बैटरियाँ भी लगा दी हैं, इनफ है ये हमारे लिए। हमारी जो घर की नीड है उसके मुताबिक जो है ना ये बिल्कुल ठीक है। तो ये काफ़ी एडवांस किस्म का सिस्टम है इसमें भी। अगर ये दिन में है तो बगैर बैटरीज के भी चल सकता है Solar Inverter का। और ये इसका जो है ना सारा पैनल चैनल है। इसमें सारी सेटिंग है, कोई पंद्रह सोलह के करीब सेटिंग्स हैं। अभी ये देख सकते हैं कि आप के अभी Solar system जो है ना वो चल रहा है, ठीक है। प्रॉपर तरीके से चार्जिंग वगैरह फुल है। और ये इसका पैनल है और नीचे सारी एडजस्टमेंट वगैरह इधर से ही होती है। मैं ज़्यादा टेक्निकल तो नहीं हूँ क्योंकि ये सारी सेटिंग जो है ना मामू ने की है और मुझे नहीं इसका कोई अंदाज़ा कि ये कैसे जो है ना इसको सेटअप करना होता है। इसका मैनुअल वगैरह था इसके बॉक्स में, लेकिन वो अभी तक मैंने देखा नहीं है। तो ये पावर एक्स कंपनी है, ठीक है, उनका ये 5.5 के वी का जो है ना ये सेटअप है। तो ओवरऑल जो है ना अब हम थोड़े पीसफुल हो गए, लाइट जा रही है, अभी भी जा रही है तो हमें फ़ील नहीं हो रहा, मतलब हमारा पंखा चल रहा है और लाइट्स वगैरह भी चलती हैं। जो जो सिस्टम हमारा जो ना हमने इस पर रखा हुआ है Solar पे, तो वो सब चल रहा है। इंशाल्लाह आगे फर्दर इसको जो ना हम बढ़ाएंगे सिस्टम को, ठीक है, और <clears throat> अपना जो ना बाकी मामलात को भी इनके ऊपर लाने की कोशिश करेंगे। अभी जो ना मामू कह रहे थे कि मैं आपको एक ऐसा कन्वर्टर टाइप जो है ना वो बना देता हूँ कि जिस पे जो है ना आपकी जो फ्रिज है वो भी दिन में चले Solar पे, उसके बाद जो है ना वो चेंज हो जाए उस पर वापडा पे। तो वो भी सोच रहे हैं उसके बारे में कि वो हम एडजस्टमेंट कर लेंगे। तो ये टोटल कॉस्ट जो इस पे आई है मेरी अभी तक तकरीबन तीन लाख रुपए आ गई है, ठीक है। तो तीन लाख में ये बड़ा अच्छा सेटअप बन गया है, मतलब अब टेंशन फ्री हो गया हूँ मैं, अब कोई इशू नहीं है, अब जो है ना आराम करूँगा मैं, ठीक है, और थोड़ी ज़िंदगी में सुकून आएगा। ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर जो इम्पोज़ किया हुआ है, पेट्रोल की प्राइसेस तो आपको पता ही है बढ़ ही गई हैं रात को, और लंबी कतारें लग गई थी पेट्रोल पंप्स पे। तो मुल्क के हालात जो है ना वो बहुत, मतलब हमेशा ही हमने तो यही पाया कि हाँ जी मुल्क बहुत नाजुक सूरत हाल से गुज़र रहा है, नाजुक दौर से गुज़र रहा है। तो हमने तो बचपन से इसी तरह देखा है, अभी तक वैसे ही मामलात हैं। तो ये थी जो है ना मेरी आज की वीडियो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोगों को जो है ना अच्छी लगी होगी। तो लाइक और कमेंट कर दीजिएगा, सब्सक्राइब तो आप लोगों ने किया ही होगा, जिन्होंने नहीं किया वो भी कर लें, तो आगे जो है ना वो आइंदा की जो वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें। तो मैं चाहता हूँ आपसे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।